पदमावत फिल्म पर हमारी कवरिज लगातार जारी है लिकिन इस बीच बड़ी खबर आपको ये दे दें कि पेट्रोल डीजल पर टैक्स से राहत के आसार कम है दरसल तेल मंत्राले जिसकी तरफ से एक्साइस ज्यूटी कम करने का एक प्रस्ताव वित्तमंत्राले को भेजा गया था उसे नहीं माना है वित्तमंत्राले ने प्रस्ताव को ठुकरा दिया है मतलब पेट्रोल डीजल पर ज्यादा टाक्स से राहत मिलने की फिलहाल उमीद कम वित्तिय घाचे की वज़े से टाक्स नहीं घटेगा पेट्रोल डीजल पेट्रोल जिस पर करीब 19 रुपे प्रती लीटर से ज्यादा का लगती है एक साइस जूटी और डीजल की अगर बात की जाए तो उस पर भी करीब 15 रुपे से ज्यादा की प्रती लीटर एक साइस जीजी लगती है तेल मंतराले की तरफ से एक ये प्रस्ताव वितमंतराले के सामने रखा गया था कि आप इसे घटा दीजे ताकि कीमते जो बेलगाम हो रही है पेट्रोल डीजल की उससे आम आदमी को कुछ राहत मिल जाए लेकिन ये प्रस्ता वित्मंत्राले की तरफ से ठुकरा दिया गया है सूतर ये बता रहे हैं कि वित्य घाटे की चिंता को देखते हुए ये फैसला जो वित्मंत्राले की तरफ से लिया गया है वित्य घाटे की वज़े से टैक्स नहीं घटेगा पेट्रोल डीजल पर ज्यादा टैक्स से राहत मिलने की अब उम्मीद कम सीधरों करते हैं भी पिन्यू समभाद आता शिशर सिना इस वक्त हमारे साथ मौझूद है फोन लाइन पर शिशर टैक्स नहीं हटेगा बिलकुल अभी तब जो संकेत हमें मिले है वित्मंत्राले से वो ये कह रहे हैं कि एक साइल ज्यूटी पे कमी करना भी संभब नहीं है और उसकी बज़ा बहुत साफ है सरकार की कमाई उस हिसाब से नहीं बढ़ी है जिस उसाब से उम्मीद की जा रही थी ये स्थी से भी कमाई जो है वो पिछले महीने कम हुई थी हलाकि दिसंबर के महीने में कमाई थोड़ी बहतर हुई है लेकि इदनी भी बहतर नहीं हुई है कि वो लोगों को राहा दे सके सरकार के सामने एक और बड़ी चुनोती ये भी है कि वो किस तरीके से अपने पिस्कल डेफिसित को यानि कि सरकारी घजाने के घाटे को 3.2% तक सिबित रखे यही सब कारण है जिसके चलते उम्बीत कम है कि एक साइज जूटी में कोई कमी होगी